दोस्तों नमस्कार सुआगे ते आपका मेरी यूट्यूब चैनल स्टेडी विदमादन कुमार में और आज की वीडियो में हम H.P.J.T. टैट नुवंबर दो हजार एकीस में पूछे जाने वाले मैत की क्वेशन्स को सॉल्व करवाऊंगा और इन क्वेशनों को सॉल्व करने का मैं आपको सबसे आसान तरीक बताऊंगा चलिए अब हम सुरू करते हैं क्वेशन है हमारे पास यदि एक समकॉन तरी भुज के धोनो नियून कॉन बराबर हो तो पिरते एक नियून कॉन बराबर होता है सबसे पहले हम समकॉन तरी भुज बना लेते है समकॉन तरी भुज जो है कुछ इस तरह से बनती है समकॉन तरी भुज जो है कुछ इस तरह से बनती है ठीक है और समकॉन तरी भुज में ये जो कॉन होता है ये होता है 90 डिगरी का ठीक है और ये दो कौन हमने ग्याद करने हैं इनको मा लेते हम x degree और इसको भी x degree क्योंकि ये दोनों कौन जो होते हैं वो प्रावर होते हैं समकौन त्रिय भूज के तिनों कौनों का योग जो होता है 180 degree है सबसे पहले हम इसको लिख लेते हैं त्री भुज के तीनों कोनों का योग होता है 180 degree ठीक है अब समकोन त्री भुज में पहला कोन है 90 degree ठीक है तो यहां पर लिखिंगे हम 90 degree दो सरकोन माना हमने x degre ठीक है तो यहां पर आगे x degree 30 कोन भी हमने x degre माना ठीक है तो यहां पर आगे x degree और बरावर है त्री भुज के तीनों कोनों की होता है 180 degree ठीक है अब 90 degree प्लस x degree और x दिग्री ये 2x हो गए ठीक है 2x डिग्री बरावर है 180 डिग्री ठीक है अब 2x डिग्री बरावर है 180 डिग्री ये 90 प्लस काई साइड आएगा तो मानिस को जाएगा ठीक है 90 डिग्री अब 2x डिग्री बरावर है 180 डिग्री ठीक है एकस डिग्री बरावर है 90 डिग्री बरावर है 90 डिग्री बठा दो तो ये कट जाएगा नहींच को जाए उनकमान आएगे अप 25 डिग्री ये भी 55 डिग्री ग्री का आएगा और ये भी 45 डिग्री का ठीक है पिंताली पिंताली होते है 90 ठीक है 90 ये 90 होते है 180 ठीक है तो तुरी बुझगिती नुकोनों का योग आ गया 180 डिगरी तो इस question correct answer है उपस नंबर बी जो इसका बिलकुल correct answer है next question यदी पांच करामगत संक्याओं A, B, C, D तथा E की ओसत 102 है तो B तथा D का गुणनफल गयात कीजिए question में बताया है यदी पांच करामगत संक्याओं A, B, C, D तथा E सबसे पहले जो होती है उसको हम लिख लेते हैं A, B, C, D और E और E, B चैक ऑर E, B, C today calling 1102 है, B, C1, B वहीं जो खरोती है, संक्याओं A, B, C the point is C जोगकी है and Bёт, B, Cня is फिसके और हम पांच क्रामगत संक्याओं करामगत しंक्याओं A, B घभी a मीफिए हैं की पांच करेंश कउम्स पांच में जो मздront पएंऋma chips Com describe और इसे पीछ आएगी 101 और 100 ठीक है अब बताया के तो B थथा D का गुणन फल ग्याद कीजिए यहां पर लिखेंगे इसलिए B multiply D B कमान है 101 को लिख दिया multiply D कमान है 103 यहां पर लिखेंगे 103 ठीक है अब हम 101 और 103 को multiply करेंगे तो यहां पर आएगा हमारे पास यहां पर कर देते है 101 और 103 को जब हम multiply करेंगे तो आएगा हमारे पास 3 इकम 3 3 0 0 3 इकम 3 गुण 0 का 0 0 0 यहां पर आएगा 1 का 1 1 0 0 1 का 1 ठीक है तो इस question का right answer आएगा 10403 कितना आएगा 10403 तो अपस नमबर B जो इसका बिलकुल right answer है 10403 इसका जो बिलकुल right answer है next question यदी 76 को 7 अनुपाथ 5 अनुपाथ 3 अनुपाथ 4 के अनुपाथ में बांटा जाए तो सबसे छोटा बाग होगा question में जो दिया है सबसे पहले हम उसको लिख लेते हैं तो question में दिया है अनुपाथ ठीक है यहाप लिकिंगे हम अनुपाथ अनुपाथ दिया है 7 अनुपाथ 5 अनुपाथ 3 अनुपाथ 4 ठीक है और इस अनुपाथ को हमने बांटना है 76 में ठीक है अब आगे बोला है तो सबसे छोटा बाग होगा तो अब हमने देखना है कि अनुपात में सबसे छोटा क्या है तो अनुपात में सबसे छोटा है तीन ठीक है तो अब हम इस तीन को यहां मल्टिपलाई करेंगे और बटा अब इस अनुपात को हम जोड़ करेंगे ठीक है सथ पंज बारा बारा और तीन पंदर्ह पंदर्व चार 19 इंच अधर 19 आए है सुनिस को आव डियाइड करेंगे ठीक है उन निस वक्रमणफ 19 और 19 चोके च्यक्थर यह चार से पूरा-पूरा कट जाएगा अब बचा हमारे पास 4 और 3 ठीक है इसका जब हम multiply करेंगे तो 4 ती है 12 तो इस question का right answer आजाएगा 12 ठीक है तो इस question का right answer है option number A 12 Next question 10 की गादो, 11 की गादो और 12 की गादो का लगुतम समावरते ग्याद कीजिए सबसे पहले हम 10, 11 और 12 का LC में लेंगे और LC में लेने के वाद जो आएगा हमारे पास ठीक है उसका हम स्केर करेंगे तो वो हमारा फिर उत्तरा जाएगा ठीक है तो हम LC में लेते हैं सबसे पहले 10, 11 और 12 का ठीक है यह जाएगा पहले 2 से 5 दोनी 10, 11 नहीं जाएगा ठीक है 6 दोनी 12 अब 2 के पाड़े में जाएगा फिर 5 नहीं जाएगा ठीक है 11 नहीं जाएगा 6 जाएगा ठीक है अब 4 के पाड़े में कोई नहीं जाएगा उसके पांच की बारी है ठीक है तो 5 कम 5 और 5 के पाड़े में 11 नहीं जाएगा ठीक है एक का एक आगया ठीक है अब 11 के पाड़े में जाएगा सीधे ठीक है 11 कम 11 अब हमारे पास LC माया है 10 11 12 का 2 गुणा 2 गुणा 3 गुणा 5 गुणा 11 अब हम इसको गुणा करते हैं ठीक है 2 दूनी 4 4 ती है 12 12 15 60 60 को 11 से गुणा करेंगे तो आएगा हमारे पास 11 00 11 चीक है 6 8 तो आया हमारे पास गुणा करके 660 ठीक है तो अब हमने इसका सकेर करना है क्योंकि क्वेश्चन में जो है सकेर बता है ठीक है तो अब इसका सकेर करेंगे मतलब 66 60 को 660 से गुणा करेंगे तो आएगा हमारे पास चलो हम गुणा करके दिख लेते हैं चे सो साथ को चे सो साथ के साथ गुणा करेंगे जीरो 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 गुणा चे जीरो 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 जी क्या आई है 4,35,600 4,35,600 ठीक है तो इस question का right answer option number 4,35,600 ठीक है तो option number 8 जो इसका बिल्कुल correct answer next question एक नगर की जनसंक्या मैं प्रतिवर्स 5 प्रतिशत की बिर्दी होती है यदि बर्तमा जनसंक्या 9261 है तो तीन बर्स पहले जनसंक्या क्या थी इस question को हम जो एक formula के मादिम से solve करेंगे सबसे पहले हम उस formula को लिख लेते हैं फोर्मुला हमारे पास बर्तमा जनसंक्या बराबर है एकस ब्रैकट एक प्लस आरवट असाओ ब्रैक्ट वंद और एन ठीक है तो इस formula के मादिम से हम जो इस question को solve करेंगे तो question में बर्तमा जनसंक्या दी है 9261 यानिक लेंगे ठीक है अब x हमने जो ग्यात करना है ठीक है तीन वर्स पहले जनसंक्या क्या थी वो हमने x मानी है ठीक है तो यहां प्यांगे x ब्रैकट एक प्लस आर का मतलब है rate ठीक है बंद और n n का मतलब है कि किदने वर्स पहले कि हमने जनसंक्या ग्यात करनी है तो यह तीन वर्स ठीक है तो यहां प्याएगा n का माना आएगा 3 ठीक है अब 9261 बराबर है x यह से आगया ठीक है अब 5 कम 5 और 5 दूनी 10 और 0 ठीक है 20 से कट जाए गये अब बचा हमारे पास एक प्लस एक बटा 20 ब्रैक्ट बंद और 3 ठीक है अब 9261 बराबर है x ब्रैक्ट शुरू 20 कम 20 और 20 में आप 1 जोड़ेंगे ठीक है 20 और 1 एक 21 तो यहां प्याएगा 21 बटा 20 ठीक है और यहां पर 3 अब 9261 बराबर है एक्स ब्रैक्ट अब एक्की का क्यू करेंगे ठीक है तो एक्की को हम तीन वलिक देंगे 21 गुणा 21 गुणा 21 ठीक है बटा अब 20 का भी क्यू करेंगे ठीक है तो 20 को भी तीन वलिक देंगे 20 गुणा 20 गुणा 20 ठीक है में जब इसको कुणा करें के तो कुणा करने के बाद हमारे पास हूं यह मैं की ठीक है पर जब यह संक्या आएगी ऑब यह अपस में कड़ многa तर यह अब 95601 बरावर है च्छिए इसको कुणा करने के बाद आएगा हमारे पास विए 9261 यह संक्या आएगी ठीक है आप गुणा करके देख सकते हैं और नीचे गुणा करके आएगा हमारे पास 8000 ठीक है अब यह संक्या कट गई तो आप बचा हमारे पास एक्स वटा आठाजार तो अब हमारे पास एक्स कमान निकल के आगया है आठाजार तीन परस पहले जो जनसंग क्या थी वो थी आठाजार ठीक है तो इस क्वेशन का राइट अंसर उप्शन नमबर डी जो इसका बिलकुल कॉरेक्ट अंसर है नेक्स्ट उस गोले का आएटन जिसकी तरिजया दो डी वटा तीन है होगा गोले का आएटन होता है सबसे पहले मुश्कों को लिख लेते हैं गोले का आएटन गोले का आएटन होता है चार वटा तीन गुणा पाई आर क्यू ठीक है तो गोले का आएटन जो हमने निकालना है ठीक है तो चार वटा तीन ये ऐसे आगया गुणा अब उप्शन में हमने देखना है कि उप्शन में जो पाई दिया है ठीक तो हम जो पाई को ऐसे ही रहने देंगे तो यहां पर आ गया πशाय के गुणा आर अर का मतलब है त्रीज़्या तो मश्माति जाथी में थीवर नुदा नियुक्त फिस्टली ग्षिटेंगे नाल करकिल के ंदीवर ने नाल कंगे 32 तो यहां पर आ गया 32 ठीक है अब तींत्या नाव नावतियां स्ताई स्ताईतियां 81 ठीक है और अब पाई पाई यां अफिलिक देंगी और डी एक दो ती तीन डी है ठीक है तो यहां पर डी की क्यों आ जाएगा तो इस क्वेशन का राइट अंसर है उपस नमबर यह जो भी इसका बिलकुल कुरेक्ट अंसर है संक्या 8,9,5,0,6 से बने सबसे छोटी तदा सबसे बड़ी संक्या का अंतरग्याद कीजिये सबसे पहले हम संक्या को लिए थे हैं, नमारे पास 8,9,5,0,6 सबसे पहले हमने इस संक्या को अब रोह करम में लिखना है अब रोही करम अब रोही करम का मतलब होता है गड़ते करम ठीक है सबसे पहले बड़ी संक्या आएगी तो बड़ी संक्या पहले है नाओ उसके वाई से छोटी आएगी इस से छोटी है आठ अब इस से छोटी है अमारे पाथ 6 अब 6 से छोटी है 5 पांच और पांच से छोटी है जीरो ठीक है अब हमने इसी संक्या को आरोई करम में लिखना है आरोई करम आरोई करम का मतलब है बढ़ते करम में ठीक है पहले छोटी संक्या आएगी छोटी संक्या आगी जीरो उसके बड़ी संक्या तो बड़ी संक्या आगी पांच पांच से बढ़ी आएगी 6, 6 से बढ़ी आएगी 8, 8 से बढ़ी आएगी 9, ठीक है, अब हमने इसी संक्या का अंतर करना है, ठीक है, क्योंकि यहां बताया है, संक्या 8, 9, 5, 0, 6 से बनी, सबसे चोटी और सबसे बढ़ी संक्या का अंतर है, ठीक है, तो इस संक्या का अब हमने अंतर करना 10 में से 9 के professori 10 एक बचा ठीक है यहां बचार चोदह 14 में से 8 की हां पहचे 6 और यहां बचे 15 15 में 6 थी तो यहां बचे नाओ ठीक है यां बचे 7 5 के तो यहां बचे 2 औरuren नो कराहएगा ठीक है तो इस question का right answer है बानुए हजार 961 तो ओप्सन नंबर सी जो इसका बिल्कुल कुरेक्ट अंसर है नेक्स्ट कोश्चन किसी घं का आईतन 125 सेंटिमीटर क्यू है इसके एक फल का क्षेत्रपल ग्याद कीजिए तो घं का इतन होता है सबसे पहले हम उसको लिख लेते हैं घं का आईतन घं का इतन होता है बोजा गोना बोजा गोना बोजा तो बोजा हम लिख सकते हैं एक्यो एक का मतलब होता है बोजा ठीक है तो एक्यो का मतलब है बोजा गोना बोजा गोना बोजा ठीक है तो घं का इतन दिया 125 यहाँ पे आगे 125 और एक्यो तो 125 का यहाँ पे आएगा 5 का क्यो तो यहां एक क्यू उसे क्यू कट गया तो एकमान आ गया हमारे पास है 5 सेंटीमीटर ठीक है अब आगे बताया है इसके एक फल का क्षेत्र पल क्यात कीजिए तो घन के एक फल का क्षेत्र पल होता है इसलिए गन के एक फल का फल का क्षेतर फल तो यह होता है A स्केर मतलब भूजा गोना भूजा तो भूजा निकल गया है हमारे पास पांच ठीक है तो यहां पहलेगा पांच स्केर दो बार लिख सकते हैं हम ठीक है 25 25 सेंटीमीटर स्केर ठीक है तो इस क्वेशन का राइट अंसर है उपसन नमबर सी जो इसका बिल्कुल कुरेक्ट अंसर है